नमस्कार बच्चों, genius science में आप सबका बहुत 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 स्वागत है। बच्चों आज के इस वीडियो में बच्चों, दोस्तों, पेरेंट, टीचर सबको एक मेरा प्यार भरा नमस्कार। चलो अभी हम यहाँ पढ़ने वाले हैं Thermoelectricity. Thermoelectricity हमारे बुक में Thermoelectricity के बारे में एक थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दिया गया है, लेकिन अभी मैं आपको यहाँ Thermoelectricity के बारे में बहुत डिटेल में मैं आपको यहाँ बताने वाला हूं, बहुत डिटेल में। यानी कि इसके ऊपर NEET JEE के लिए बहुत सारे बहुत बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे गए हैं, और इसके पहले जो सिलेबस था उसी सिलेबस में <clears throat> Thermoelectricity बहुत डिटेल में थी, और वही मटेरियल थोड़ा सा एक जितना यहाँ चाहिए उतना थोड़ा सा चेंज करके मैं आपको अभी यहाँ पढ़ा रहा हूं। That is the thermoelectricity. Thermoelectricity okay. हमारे बुक में हेडिंग क्या है देखो, हमारे बुक में हेडिंग दी है Thermoelectricity, बराबर है, Thermoelectricity हेडिंग दी गई है। इसके पहले मैंने आपको जो लास्ट आ, कल परसों मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, distinguish between ammeter and voltmeter, वो वीडियो आप लोगों ने देखा नहीं। जो बच्चे अभी यहां अभी तक तो उसके ऊपर व्यूज बहुत कम है, बहुत कम है। आप बच्चों ने, जो जो बच्चे अभी लाइव है उन सब बच्चों को मैं पूछ रहा हूं, आप सब लोगों ने सब लोगों ने distinguish between voltmeter and ammeter ये वीडियो आपको मिला क्या? चलो अभी मैं आपको Thermoelectricity के बारे में अभी मैं आपको बता देता हूं। जिनको चाहिए, जिनको जरूरत है उन्होंने देखा होगा, जिनको जरूरत नहीं है उनके घर पे तो मैं ले नहीं जा सकता। घर पे ले जाके भाई देख ये तेरा भला होगा, तेरी जिंदगी का भला होगा, देख मैं तेरे पैर पड़ता हूं, ऐसा तो नहीं कह सकता मैं। जिसको चाहिए उसने उन्होंने देखा होगा, और जिन्होंने नहीं देखा वो देखते रहेंगे, वैसे बैठेंगे, मैं क्या कर सकता हूं। ओके चलो, तो आपको तो आपके लिए मैंने मटेरियल बनाया, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने देखा ही नहीं उसे। ओके, तो Thermoelectricity इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बता रहा हूं। जो बच्चे नए हैं, जो स्टूडेंट नए हैं, जो पेरेंट नहीं है, उन सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ, ताकि सब्सक्राइब करने में और बेल आइकॉन आइकॉन दबाने में आपका ही फायदा है। ऐसा मत समझना कि आप सब्सक्राइब कर रहे हो और मेरे अकाउंट पे एक तीन चार लाख रुपए आ गए।
और सब्सक्राइब करके मैं सर के ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर रहा हूं, ऐसा भी नहीं है। हुँ? अगर आपको आगे के वीडियो चाहिए, अगर आपको मेरे साथ पढ़ना है, अगर आपको बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई करनी है तो आप श्योरली सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ। और आपको लगता है दूसरों दोस्तों को भी ये अच्छा वीडियो जाना जरूरी है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी करिए। मैं कभी नहीं कहता प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, मैं पैर पड़ता हूं सब्सक्राइब करो, मैं आपके हाथ जोड़ता हूं बेल आइकॉन दबाओ, जरूरत नहीं है। आपको जरूरत है तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ और मेरे साथ बने रहिए, आपका फायदा हो जाएगा। ओके, मैं मेरा देख लेता हूं। ओके, चलो आगे का हम बीट देखते हैं। Thermoelectricity, thermoelectricity, define thermoelectricity and explain it. हमारे बुक में एक, एक पेज के ऊपर दिया है, मैं थोड़ा सा डिटेल में मैं आपको बता रहा हूं डिटेल में। अगर ये आप पूरा का पूरा बीट करोगे तो आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे, कभी नहीं भूलोगे जिंदगी में Thermoelectricity क्या है। आपको आंखें बंद करके भी आपको, आप जब सोए हैं और उस वक्त आपको किसी ने क्वेश्चन पूछा तो आंख बंद करके आप उसका आंसर दे दोगे। ये मुझे कॉन्फिडेंस है, मुझे कॉन्फिडेंस, मैं पढ़ाने वाला हूं। ओके, लेकिन आपका एक काम है, कंसंट्रेशन देके, बहुत कंसंट्रेशन देके आपको लर्न करना होगा, आपको ये वीडियो देखना होगा, बस आपका उतना ही काम है, दूसरा कुछ मत करिए। Okay, define thermoelectricity and explain it. Thermoelectricity क्या करें, Thermoelectricity डिफाइन करो बोल रहे हैं। Thermoelectricity की डेफिनेशन मैं आपको बताने वाला हूं और उसके बाद उसका एक्सप्लेनेशन हमें यहां देना है। तो चलो हम देखते हैं क्या है। The conversion of heat in electrical energy. <clears throat> क्या है? The conversion of heat, heat का कन्वर्जन इलेक्ट्रिकल एनर्जी में करना है। अभी तक आपने देखा होगा magnetic energy converted into electrical energy, electrical energy converted into chemical energy, होती है क्या नहीं? होती है क्या नहीं? मैग्नेटिक एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, मैग्नेटिक एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ओके, इलेक्ट्रिकल एनर्जी मैग्नेटिक एनर्जी में, यानी कि एक एनर्जी दूसरे एनर्जी में कन्वर्जन अभी तक आपने पढ़ा है, पढ़ा है ना? सब बच्चे बताइए, कमेंट करके बताइए। यहां सब बच्चे, जो जो बच्चे अभी वीडियो देख रहे हैं, कौन कौन है? विजय देवकर है, आदित्य निकम है, चुदराम है, वैष्णवी है, ओके, रोहित पवार है, ओके, और कौन कौन है बेटा? चलो सर आदित्य निकम सर आज क्लास आहे की नाही आज? ओके सर आज लेक्चर ऊपर बता रहे कल्पेश महापले, स्टार्ट द लेक्चर सर, मुझे ऑर्डर कर रहे हैं सर, स्टार्ट करो नहीं तो फांसी देंगे आपको। ओके, उसके बाद चला चालू करा, चला चालू करा। ओके ठीक है बाबा। नाही का मग आज लेक्चर, किती वजनात विचारलंय, नाही का मग आज लेक्चर, किती भाषा आहे जबरदस्त। ओके स्टार्ट, वाचायचं आहे ना लेक्चर? ओके हो नव्हता झाला। ओके ठीक है ठीक है, आपकी ऑर्डर भी होती है। चलो सबके समझ में आया? हाँ पढ़ा है। ओके अभी तक आपने लर्न किया है। Electrical energy converted into chemical energy, chemical energy converted into mechanical energy, mechanical into chemical energy, यानी कि एक साइकिल एक चक्र होता है, एक से दूसरे में कन्वर्जन होना, दूसरे का पहले में कन्वर्जन होना। उसी तरह से हीट भी एक एनर्जी है। हीट भी क्या है? एनर्जी है। थर्मल पावर प्लांट में कोयला जलाया जाता है, कोयला जलाने से पानी गर्म किया जाता है, पानी गर्म करने के बाद वहां वेपर तैयार किए जाते हैं, बाष्पीभवन किया जाता है, वाफ तैयार की जाते हैं, और वेपर्स तैयार करने के बाद वो पाइप के जरिए एक जगह से दूसरे जगह कैरी किया जाता है, और वो जो एरिया वेपर का प्रेशर होता है वो प्रेशर एक टरबाइन के ऊपर दिया जाता है, यानी कि वेपर एनर्जी का कन्वर्जन होता है प्रेशर में, प्रेशर कन्वर्टेड होता है मैकेनिकल एनर्जी में, मैकेनिकल एनर्जी का कन्वर्जन होता है मैग्नेटिक एनर्जी में, मैग्नेटिक एनर्जी का कन्वर्जन होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। वो एनर्जी आपके घर तक आती है, है ना, आती है ना, आपके घर तक आती है। घर तक आने के बाद बोर्ड तक आती है, बोर्ड तक आने के बाद वो डिफरेंट पर्पज के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता है। कोल्ड करने के लिए रेफ्रिजरेटर, फैन घुमाने के लिए फैन तक, है ना, पढ़ाने के लिए लैपटॉप तक, मुंह अच्छी तरह से दिखे इसीलिए लाइट के लिए, हर डिफरेंट मेथड डिफरेंट काम के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता है, और वही एक कन्वर्जन होता है, एक का दूसरे में कन्वर्जन होना। लेकिन यहां क्या है, डायरेक्टली डायरेक्टली हीट का इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन होता है, और ये ज्यादातर रिमोट एरिया में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कहां किया जाता है? रिमोट एरियाज में। रिमोट एरियाज कहां? रिमोट एरियाज बोले तो दुर्गम भाग, ज्या ठिकाणी इलेक्ट्रिसिटी पोहोचू शकत नाहीत, थंड प्रदेशामध्ये याचा वापर केला जातो। पूर्ण बीट शिकवणार आहे, पुस्तकात जरी थोडं दिलं असलं तरीही पूर्ण बीट शिकवणार आहे, खूप सविस्तर शिकवणार आहे। फक्त लक्ष देऊन ऐका, काही करू नका, फक्त लक्ष देऊन ऐका। ओके, त्यानंतर पुढं conversion of heat into electrical energy by using thermocouple.
थर्मोकपल, कपल का मतलब है दो वायर एक जगह कनेक्ट करना, उसे हम थर्मोकपल कहते हैं। दो वायर एक जगह कनेक्ट किए जाते हैं उसे हम थर्मोकपल कहते हैं। लेकिन एक कंपल्शन है, एक ही मेटल के दो वायर नहीं होते। समझ में आ रहा है ना? एक ही मेटल के दो वायर नहीं होते, वो डिफरेंट मेटल के वायर होते हैं, तभी वो जंक्शन तैयार होता है और उसे कहते हैं कोल्ड जंक्शन, हॉट जंक्शन कहा जाता है। एक जंक्शन कोल्ड में रखा जाता है तो दूसरा जंक्शन हॉट में रखा जाता है। एक को हीट दी जाती है और एक को बर्फ, बर्फ में गाड़ा जा, गाड़ा जाता है। बर्फ में, ठंडे प्रदेश में ये होता है, ठंड प्रदेश में। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, ये आज नहीं, आज कंप्लीट नहीं हुआ तो कल कंप्लीट हो जाएगा। दो वीडियो में मैं आपको बहुत अच्छी तरह से ये पढ़ाऊंगा, जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे ये पार्ट। ओके, देखो, और कभी और क्या बताया मैंने, using thermocouple is called as thermoelectricity. Thermocouple जो कि दो वायर का कपल जंक्शन दिया जाता है, जंक्शन किया जाता है, उसे हम थर्मोकपल कहते हैं। ओके, चलो आगे का बेटा क्या है, at the junction of dissimilar conductors. मैंने आपको बताया डिसिमिलर कंडक्टर्स, आयरन और एल्यूमिनियम, आयरन और दूसरा कौन सा भी निकेल का वगैरह नाइट्रोब का रहेगा, लेकिन एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम के दो वायर नहीं रहेंगे, दो डिफरेंट रहेंगे। देखो, at the junction of dissimilar conductors, dissimilar conductors, okay, और within a single conductor when a temperature difference exist, EMF is generated. Temperature difference अगर हम देते हैं तो वहां ईएमएफ जनरेट होता है। टेम्परेचर डिफरेंस करते हैं दो जंक्शन पे तो वहां ईएमएफ जनरेट होता है, causing a current to flow the circuit. और यही क्या करता है, सर्किट से इलेक्ट्रिक करंट पास करता है। Produced EMF is called thermo EMF, यानी कि जंक्शन, दो जंक्शन लिए जाते हैं, एक हॉट में एक कोल्ड में लिखा जाता है, और उसमें से ऐसा करने की वजह से वहां ईएमएफ जनरेट होता है उसी वायर में। कितना सिंपल सा है, खाली दो, दो डिफरेंट वायर लेना है। ये देखो, ये एक वायर है और ये दूसरा वायर है, बस इनको इस तरह से इनको कनेक्ट करना है और एक को हॉट कंडीशन पे रखना है और दूसरे को कोल्ड कंडीशन पे रखना है, बस ईएमएफ जनरेट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाती है, लेकिन बहुत कम होती है, बहुत कम होती है, बहुत कम। एलईडी वगैरह बल्ब लग सकता है। ओके, चलो आगे बता देता हूं। When a temperature difference exist, EMF is generated causing a current flow in the circuit. Circuit में करंट फ्लो होता है। Produced EMF is called thermo EMF. Thermo, therm, therm का मतलब होता है हीट, थर्मो ईएमएफ यानी कि टेम्परेचर, औष्णिक, अ, आपण त्याला ईएमएफ म्हणू शकतो। Okay, EMF is generated, thermo EMF and the current so produced, जो करंट तैयार होईल त्यामध्ये is called thermo electric current. जो करंट प्रोड्यूस होता है, फ्लो होता है, उसे क्या कहते हैं हम? थर्मो इलेक्ट्रिक करंट कहा जाता है। This effect is called thermo electric effect. बस, और इसी इफेक्ट को क्या कहा जाता है? Thermoelectric effect. और दूसरा एक बीट आपको लर्न करना है इलेक्ट्रॉन्स फोटॉन्स चैप्टर में, मॉडर्न फिजिक्स के पार्ट में आपको वहां लर्न करना है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। क्या लर्न करना है आपको? Photo electric effect. यहां क्या है? Thermoelectric effect, और वहां क्या है? Photo electric effect. Photo बोले तो लाइट, पत्रे के ऊपर लाइट इंसिडेंट की जाती है और लाइट इंसिडेंट करते ही वहां से इलेक्ट्रिक करंट स्टार्ट होता है। कितनी मजा है, इतना कितनी जबरदस्त कंसेप्ट है ये। खाली लाइट इंसिडेंट करो और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करो। बहुत सारे रूरल एरियाज में भी ये लोग करते हैं, अभी अभी सब लोग कर रहे हैं, मैं भी करने वाला हूं। मैंने भी मैंगो का प्लॉट वगैरह लगाया है। मैंने, अगर आपने वीडियोस देखा है तो ठीक है, परसों मैंने सुबह सुबह लाइव सेशन लिया था, शायद कल लिया था, कल लाइव सेशन लिया था, तो कल लाइव सेशन में खेती में से लिया था। मैंगो प्लॉट मैंने किया है, मैंगो का प्लांटेशन किया है और बहुत सारा कस्टर्ड एप्पल का भी करने वाला हूँ, ग्वावा का भी करने वाला हूँ और तीन चार फलों का भी मैं करने वाला हूँ। वहाँ पानी देने के लिए जब इलेक्ट्रिसिटी आई नहीं आई तो नुकसान हो सकता है, तो उस वक्त मैं सोलर प्लेट का इस्तेमाल करने वाला हूँ। बहुत मॉडर्न प्लांट है मेरा, मॉडर्न आइडियाज़ है ये, अभी मेरे दिमाग में है, तो खाली मैंने, अ, प्लांट लगाया है, एक को अस्तित्व में लाया है, धीरे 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 वो मेरे हाथ का मल है, वो धीरे धीरे बन जाएंगे। आप बोलेंगे फिर सब आप जियोगे तो सही, मैं मरूंगा नहीं, मैं मरता नहीं, मैं इतना अच्छा नहीं हूं जल्दी जल्दी मरने वाला। Okay, thermoelectric current, this effect is called as thermoelectric effect. समझ में आ गया आपको कंसेप्ट? तब तो सोलर प्लेट के बारे में मैं आपको बता रहा था। बहुत सारे सिटियों में, बहुत सारे कंपनी में, बहुत सारे घरों में, खेती में सब लोग आप सोलर इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कर रहे हैं। और सोलर इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल बोले तो वही है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, थोड़ा सा चेंज है वहां।
वो कंसेप्ट, दोनों कंसेप्ट में एक नॉर्मल डिफरेंस है, नॉर्मल डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है, ये आपको सेमीकंडक्टर में आप पढ़ने वाले हैं, सोलार सेल के बारे में सेमीकंडक्टर में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। फुट इलेक्ट्रॉन्स एंड फोटॉन्स जो हमारा जो, अ, पार्ट रहेगा, जो चैप्टर रहेगा, उसमें मैं आपको इसके बारे में पढ़ाने वाला हूं। जो आप हमारा जो चैप्टर है ना, जो मॉडर्न फिजिक्स का जो चैप्टर है, उसमें मैं आपको बहुत अच्छी तरह से पूरे, अ, सीक्वेंस क्या है उसमें मैं आपको अच्छी तरह से पढ़ाने की कोशिश करूंगा। इसमें कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके भी मुझे आप प-, बता स-, पूछ सकते हैं, आपकी डिफिकल्टीज मुझे तक पहुंचा सकते हैं आप। ओके, देखो magnetic AC circuit, dual nature of radiation and matter और structure of atoms and nuclei. इसमें ये जो चैप्टर्स है, ये चैप्टर में फोटॉन ऑन इलेक्ट्रॉन्स, इनका जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट मैं आपको आगे बताने वाला हूं। चलो मैं आगे अभी यहां आपको बता रहा हूं thermoelectric effect. ओके, चलो आगे का पॉइंट क्या है हमारा, ये देखो इस तरह से मैंने ये दो जंक्शन लिए हैं। ये देखो ये गैल्वेनोमीटर है, इसको जूम करके मैं बता देता हूं आपको। ये देखो ये क्या है, कॉपर। ये देखो इस तरह से है, दिख रहा है क्या आप सब लोगों को? क्या है, महेश माने नो डॉग सर, क्या बोलते नो डॉग सर, तू डॉग नहीं है क्या? समझ में नहीं आ रहा मुझे, क्या बोल रहा है तू, क्या कमेंट क्या कर रहा है समझ में नहीं आ रहा है। नो डॉग सर यानी कि तू डॉग नहीं, ऐसा कहना है क्या तेरा? ओके चल, तो ये देखो कॉपर का ये वायर है और ये आयरन का वायर है। ये देखो हॉट जंक्शन में रखा है हमने, ये देखो बर्नर से हमने इसे हीट किया है, बर्नर से हीट दे रहे हैं। ओके, और यहां ये जो है ना, ये आइस रखा है, देखो इसमें आइस, आइस, ये देखो वाटर मॉलिक्यूल्स यहां गिरते हैं, ये जंक्शन है और ये वायर को हमने इस तरह से, ये कॉपर का वायर है और यहां हमने गैल्वेनोमीटर को, गैल्वेनोमीटर का कनेक्शन दिया है। ओके, और बाद में क्या किया है, ये जो कोल्ड जंक्शन हॉट जंक्शन हमने इंटरचेंज किया है। ये देखो इस तरह से गैल्वेनोमीटर का इस तरह से डिफ्लेक्शन आता है, इस तरह से ये डिफ्लेक्शन आता है। बाद में हमने क्या किया, ये जंक्शन इंटरचेंज किया। ये देखो कॉपर आयरन है और ये कॉपर वायर है और जंक्शन हमने बदल दिया, तो ये देखो इस तरह से डिफ्लेक्शन भी बदल जाता है, यानी कि फ्लो होना, होने वाले इलेक्ट्रिसिटी का डायरेक्शन भी चेंज होता है। डाउट नहीं आए सर, ऐसा है क्या? डाउट नहीं। ओके, तो स्पेलिंग क्या करते हैं यार, ऐसे देखो ना बच्चों को गलत लगा। ओके, ओके, तो समझ में आ गया ना आपको? ये इस तरह से गैल्वेनोमीटर है, ये गैल्वेनोमीटर है, ये थर्मोकपल है, इस तरह से थर्मोकपल, कपल बोले तो जोड़ी, जोड़ी बोले तो दो वायर की जोड़ी, दो डिफरेंट टेम्परेचर को मेंटेन किया जाता है और ये करने के बाद इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाती है। बस यही है Thermoelectricity. लेकिन आगे बहुत सारा कंसेप्ट है, देखो आगे क्या क्या है, चलो मैं आपको बता रहा हूं। देखो, there are three types of thermoelectric effect. कितने टाइप के thermoelectric effect है? तीन टाइप के thermoelectric effect है। कौन से कौन से? देखो, एक है Seebeck Effect, सीबेक बताने वाला हूं मैं आपको। If two junctions of dissimilar conductors in a circuit are held at different temperature, okay, an EMF develops causing a current to flow in the circuit. दो डिफरेंट जंक्शन, दो, दो जंक्शन होते हैं और दो डिफरेंट कंडीशन पे, दो डिफरेंट टेम्परेचर पे उन्हें मेंटेन किया जाता है। ओके, डिफरेंट टेम्परेचर में उन्हें केप्ट किया जाता है और इसी तरह से दो जंक्शन में से एक इलेक्ट्रिक करंट पास होता है, उसे ही क्या कहते हैं हम? This is called as thermoelectric effect. मैं आपको एक, अ, एग्जांपल बता देता हूं जो कि आपने लर्न किया होगा, ओके, आपने, आपने देखा होगा। वही जैसे कि समझो हाई इलेक्ट्रिसिटी हम पास कर रहे हैं और दो वायर हमने कनेक्ट किया है और उसके ऊपर बहुत बार हम क्या करते हैं, पैच वगैरह देते हैं, रबर वगैरह उसके ऊपर जो ज्याला आपण चिकटपट्टी वगैरे म्हणतो त्यावर गुंडाळली जाते आणि इलेक्ट्रिक करंट पास केल्याच्या नंतर काही दिवसानंतर म्हणा, काही तासानंतर म्हणा, तर त्या ठिकाणचं ते वरचं जे इलास्टिक असतं ना ते गरम होतं आणि ते वितळतं, पगळलं जातं, ते कडक होतं त्या ठिकाणी, कारण का तिथं जंक्शन दिलेलं असतो आणि जंक्शनमध्ये तो जंक्शन गरम होत असतो, कधी लक्षात घ्या। म्हणून कधीही, अ, वायरचा जंक्शन देऊ दिला जात नाही, अखंड वायर जोडावी लागते। अखंड वायर जोडला तर होण्याचे होणारे धोके कमी प्रमाणात असतात। अगर आपने जंक्शन देते हैं तो आपको इलेक्ट्रिसिटी में धोखा हो सकता है, क्योंकि वहां का इंसुलेशन जल सकता है, जलने के बाद, मेल्ट होने के बाद डायरेक्टली किसी बॉडी को टच हो सकता है और बॉडी को टच होने के बाद वहां इलेक्ट्रिक सर्किट फ्लो हो सकता है। वही है, वही तो ये है, ये Seebeck Effect. आपको समझ में आ गया? चलो सब बच्चे बताइए, ये Seebeck Effect आपके समझ में आ गया क्या? सब बच्चे कमेंट करके बता सकते हैं, सब बच्चे कमेंट करके आप बता सकते हैं। ओके बताइए, चलो जल्दी बताइए कि आपके समझ में आ गया क्या Seebeck Effect? टू जंक्शन से टू वायर्स है और दो जंक्शन पे इसे हमने कनेक्ट किया है, कनेक्ट करने के बाद इलेक्ट्रिसिटी हमने पास किया है। ओके चलो आगे का पॉइंट बता देता हूं। peltier effect, peltier effect ये कौन है भाई? तू उमाचंद्र, जरूरत नहीं है तो क्या कर, चैनल छोड़ के चला जा तू। ये कौन है? उमाचंद्र, उमाचंद्र सूर्यवंशी। ओके पढ़ना है तो पढ़ने तो चैनल छोड़ के जा, दूसरे बहुत सारे यूट्यूब है वहां जाके देख। ओके ओके, तो इसके बाद ये, ये देखो, और एक बार बता देता हूं क्या बोल रहे हैं राजेंद्र रुईकर सर, रिपीट सांगा ना बेटा, तू आत्ता आलास, आत्ता आलास, तू आत्ता आत्ता आलेला आहेस तू, रिपीट सांगायची आवश्यकता नाही। व्हिडिओला थोडंसं 3 वेळेस टॅप कर, मागे जा आणि पहा। ओके, त्यानंतर, अ, peltier effect, when an electric current is passed through a junction, passed through a junction, अगर हम इलेक्ट्रिक करंट सेंड करते हैं, देखो when an electric current is passed through a junction, junction से हम पास करते हैं, ऑफ टू डिसिमिलर कंडक्टर्स, दो डिसिमिलर कंडक्टर्स है, अगर उसमें से अगर हम सेंड करते हैं तो हीट इज आइदर एब्सॉर्ब्ड, उसी जंक्शन पे हीट क्या किया जाता है, एब्सॉर्प्शन किया जाता है और released at the junction. Okay, वहां का हीट, अ, एब्सॉर्ब भी किया जा सकता है और वहां रिलीज भी किया जा सकता है। अगर एब्सॉर्प्शन और रिलीज जहां होता है उसी इफेक्ट को हम कहते हैं peltier effect. और ये peltier effect, ये peltier effect कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, इसका एप्लीकेशन कहाँ है, तो मैं आपको बता देता हूं। इसका एप्लीकेशन होता है, इसका एप्लीकेशन होता है किसमें होता है, रेफ्रिजरेटर में इसका एप्लीकेशन होता है। रेफ्रिजरेटर में ये peltier effect रेफ्रिजरेटर में इस्तेमाल किया जाता है। राजेंद्र रुईकर, अगर बेटा थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहा तो ये मेरे साथ वीडियोस पूरा देख और बाद में खत्म होने के बाद एक बार और एक बार थोड़ा सा ध्यान लगा के सुन। अगर एक ही बीट में अगर बार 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 पढ़ूंगा तो, अ, हमारा सिलेबस कब कब कंप्लीट होगा, ये पूरा तो सिलेबस हमें कंप्लीट करना है ना, ये कब होगा। ओके, तो देखो, तो then heat is either absorbed और रिलीज्ड। एक पॉइंट मैं बार बार बता रहा हूं, और भी बार बार बताना बोले तो आगे कब चलूं मैं। तो दिस इफेक्ट इज यूज्ड थर्मो, देखो this effect is used in thermoelectric refrigerator. देखो मैंने आपको अभी बताया था thermoelectric रेफ्रिजरेटर, एक जंक्शन पे हीट एब्सॉर्ब किया जाता है और एक जंक्शन पे हीट रिलीज किया जाता है। इसीलिए, इसीलिए जो रेफ्रिजरेटर की जो बैक साइड होती है ना, वहां एक कॉइल होती है। देखो होती है क्या कॉइल, कॉइल होती है, बराबर है ना। रेफ्रिजरेटर को बैक साइड में एक कॉइल होती है और रेफ्रिजरेटर चालू करने के बाद बैक साइड को गर्म लगता है। आप अगर बैक साइड को, रेफ्रिजरेटर के बैक साइड को अगर आप हाथ लगा के, यानी सीधा आप नजीक आप अगर हाथ पकड़ोगे, पकड़ोगे, पकड़ोगे तो वहां आपको थोड़ा सा गर्म महसूस होगा, वार्म महसूस होगा। वही है peltier effect, बस इससे कुछ नहीं है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। ओके चलो, और दूसरा है थॉमसन्स इफेक्ट। तीसरा, तीसरा जो Thomson's effect, this refer to the effect that develops between two parts of a single metal, two parts of a single metal. एक ही मेटल है, एक ही मेटल है, रॉड है, समझो इस तरह से ये रॉड है, एक ही रॉड है तो एक रॉड इस तरह से इसके दो एंड है ना, इसके बीच भी इलेक्ट्रिक करंट पास होता है, फ्लो होता है, वही ये थॉमसन्स इफेक्ट बताता है। लेकिन यहां क्या किया जाता है, एंड को टेम्परेचर दिया जाता है। चलो, this refer to the EMF that develops, EMF develop होता है between two parts of a single metal, एक सिंगल मेटल के टू पार्ट्स में, okay, when they are different temperatures. दो एंड होते हैं ना, समझो ये मेटल है, एक कोल्ड में है और एक हॉट में है, एक ही मेटल का है, एक कोल्ड में है एक हॉट में है और एक ही मेटल का है, फिर भी यहां आपको ईएमएफ जनरेट हुआ देखा, देखने को मिलता है। इसे कहते हैं हम थॉमसन इफेक्ट। आपके समझ में आ गया क्या तीनों का डिफरेंस क्या है? तीनों का डिफरेंस समझ में आ गया क्या? Seebeck Effect मैंने आपको बताया था, Seebeck Effect, Seebeck Effect में बताया है। Seebeck Effect में क्या है, दो वायर है, दो डिफरेंट मेटल के वायर है, दोनों का जंक्शन किया, एक हॉट पे पकड़ा एक कोल्ड पे पकड़ा, वायर में इलेक्ट्रिक करंट पास हो गया, ये हुआ Seebeck Effect. peltier effect क्या है? peltier effect क्या कहता है कि अगर आप दो वायर लेते हैं, दो वायर लेते हैं, दोनों का जंक्शन करते हैं इस तरह से, दो वायर लिए हमने इस तरह से, ये देखो दो वायर लिए इस तरह से, दो वायर लिए और इनको इस तरह से कनेक्ट किया और इनमें से हम इलेक्ट्रिक करंट पास कर रहे हैं, बैटरी बिठा दी हमने और इलेक्ट्रिक करंट हमने सेंड किया, तो एक जंक्शन गर्म होता है और दूसरा जंक्शन कोल्ड होता है। ये हुआ peltier effect. ये क्या हुआ? ये हुआ peltier effect. और दूसरा होता है हमारा थॉमसन इफेक्ट। जो थॉमसन इफेक्ट मैं आपको बता रहा हूं, एक ही रॉड है और रॉड को हमने कनेक्शन दिया, रॉड को अगर हमने कनेक्शन देने के बाद, रॉड को कनेक्शन देने के बाद उसी रॉड में एक इलेक्ट्रिक करंट पास होता है, वहां भी इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है और वहां भी इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होने की वजह से, इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होने की वजह से एक इस तरह से आपको तीन डिफरेंट लॉस देखने को मिलते हैं, थ्री टाइप्स ऑफ। और एक बार देखो, there are three types of thermoelectric effect. Thermoelectric effect मैं sir genius science YouTube channel पे अभी लाइव हूं, वहां आप मुझे देख सकते हैं सर, पटोले सर, मैं बाद में आपको कॉल करता हूं। ओके, तो चलो, तो अभी मैं आपको आगे का पार्ट बता देता हूं, आगे का पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूं। चलो आगे क्या है, what is thermoelectric effect, what is thermoelectric effect, explain Seebeck effect with the main feature. अभी मैंने आपको खाली थोड़ा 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 तीनों का एक्सप्लेनेशन दिया है। तो बच्चों अभी ये जो तीन है ना, जो बाकी के दो है, ये है देखो, ये peltier effect है, ये जो peltier effect, ये peltier effect और ये थॉम्सन इफेक्ट, इनके बारे में हमारे बुक में नहीं दिया है, ओके, दिया नहीं है, ओके। तो देखो मैं आपको Seebeck Effect अच्छी तरह से समझा रहा हूं, आप थोड़ा सा ध्यान देके सुनिए। What is thermoelectric effect, अभी अभी डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है। Explain Seebeck effect with main features, उसके मेन फीचर्स क्या है उसके साथ आप क्या करें, तो ऐसा डिटेल में एक्सप्लेनेशन दीजिए, ऐसा कहा है। देखो, the phenomenon of producing thermoelectric EMF, Seebeck effect, thermoelectric effect, thermoelectric effect समझ में आ गया ना। दो वायर है, दो डिफरेंट डिसिमिलर वायर है, डिसिमिलर मेटल के वायर है, दोनों को जंक्शन दिया और दोनों डिफरेंट टेम्परेचर पे मेंटेन किया, वायर में ईएमएफ जनरेट हुआ है ना, ये जादू का काम, तो इसे कहते हैं Seebeck Effect, ओके। और this is called as thermoelectric current. In a thermocouple, thermocouple, couple बोले तो junction, thermocouple by keeping its two junction at different temperature, दो डिफरेंट टेम्परेचर में, इज कॉल्ड thermoelectric effect. इसे क्या कहते हैं हम? Thermoelectric effect कहते हैं, ओके। चलो आगे बता देता हूं, क्या बता रहा हूं मैं आपको। This effect was discovered by किसने? थॉम, थॉमस जॉन सीबेक इन 1821, 1821 में इसका रिसर्च हुआ है। This is known as Seebeck effect. बहुत बार लोग क्या करता है, अगर नया कुछ इन्वेंशन करते हैं, अपनी बीवी का नाम देते हैं, अपने, अ, जो लवर का नाम देते हैं, अपने फेवरेट पेट का नाम देते हैं, अपने फेवरेट प्लेस का नाम देते हैं, अपने फेवरेट चीजों का नाम देते हैं। उसी तरह से इनका खुद ये जो इन्होंने जो थियरी इन्वेंट की है, रिसर्च की है, उसी थियरी, थियरी को इनका ही नाम दिया गया है। तो नाम क्या है? Seebeck Effect है। जो इफेक्ट आपको देखने को मिलता है उसी इफेक्ट को हम कहते हैं Seebeck Effect. जैसे मैंने आपको बता दिया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, उसी तरह से ये क्या है? Thermoelectric effect, यानी कि हीट चेंज करने के बाद जनरेट होने वाली electricity, so it is called as thermoelectric effect है, ओके। और ये, ये कौन इन्वेंट किया? This is invented by Thomas John Seebeck in 1821, 1821, okay. This is known as Seebeck effect, this is known as Seebeck effect. समझ रहे हैं क्या सब बच्चे? जो बोल रहा था ना एक बच्चा कोई तो फास्ट हो रहा है, फास्ट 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 कुछ तो फास्ट फास्ट बोल रहा था, ओके, गया ना छोड़ के, अच्छा हुआ, चलो ओके, चलो चलो आगे बता देता हूं मैं आपको। Then this effect was discovered by Thomson John Seebeck in 1821. This is known as Seebeck effect. Okay, then sir second पॉइंटचा पिंक कलरचा टायपिंग चेंज करा, कोणता? हा का?
पिंक कलर नहीं है, वो पिंक कलर नहीं है। ओके, तो चलिए इस तरह से Seebeck Effect के बारे में। ओके, अभी मैंने आपको बता दिया है क्या है। देखो, Seebeck effect can be observed with any two dissimilar metals, any two dissimilar metals कौन से, लाइक Cu and Fe, बता दिया था मैंने। कौन सा, कॉपर, ये देखो ये कॉपर है, ये copper and iron, copper and iron. Thermocouple, the current flows from copper to iron, copper to iron, ये डायरेक्शन आप याद रखें। करंट कहां से कहां जाता है, कॉपर टू आयरन जाता है। देखो thermocouple, the current flows from copper to iron through hot junction and from iron to copper through cold junction. Iron to, देखो कॉपर टू आयरन, ये देखो ये कॉपर है और यहां जंक्शन दिया हमने और ये आयरन है, ये देखो Fe है और ये Cu है। तो करंट, और ये जंक्शन कौन सा है हमारा, हॉट जंक्शन है। तो कॉपर टू आयरन यानी इलेक्ट्रिक करंट, ये देखो इस तरह से यहां फ्लो होता है। कहां से कहां, कॉपर टू आयरन जाता है हॉट जंक्शन पे। ओके, हॉट जंक्शन में from iron to copper, iron to copper, यानी कि ये देखो ये Cu है और ये देखो ये Fe है, लेकिन ये कौन सा जंक्शन है, कोल्ड जंक्शन है। तो ये इस तरह से जाएगा कोल्ड जंक्शन पे, कोल्ड जंक्शन पे ये देखो copper to Fe, C U H F E, ऐसा आप, अ, ट्रिक याद रखिए। C U H F E, C U H बोले तो copper to iron at hot junction, और यहां क्या है, copper to iron at cold junction, यानी कि C U C F E, C U C F E, sorry sorry C U C F E नहीं, सॉरी C U C F E नहीं आता है, sorry C U F E, F E F E C C U, ऐसा रखो, एफ ई खाली एक याद रखो, दूसरा समझ में आएगा। C U H F E, C U H F E अगर आप याद रखोगे तो copper to iron at hot junction, और यहां क्या है, iron to copper at cold junction, इस तरह से। ओके चलो, एंड then देखो आपको मैंने यहां बता दिया है, देखो इस तरह से। ओके, ये देखो कौन सा है, कॉपर है, ये हॉट जंक्शन है और ये कोल्ड जंक्शन है, और इधर से कॉपर है और इधर से आयरन है। तो यहां क्या होता है, सी यू एच एफ ई यानी कि कॉपर, ये देखो करंट की दिशा इस तरह से होते हैं, copper to iron at hot junction, और बाद में अगर हम जंक्शन चेंज करेंगे तो यहां क्या होता है, F E C C U, F E ये देखो iron cold junction to copper है। इस तरह से इसका इस्तेमाल होता है। कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं। ओके, और देखो इंटरचेंज कर रहे हैं हम इसे, इंटरचेंज इस तरह से इसका डिफ्लेक्शन आता है। कैसा, ये देखो हॉट है, ये कोल्ड है, तो इधर डिफ्लेक्शन आता है। इंटरचेंज करते हैं हम, ये देखो इधर कोल्ड और इधर हॉट हो गया तो डिफ्लेक्शन इस साइड आता है, यानी कि फ्लो होने वाले करंट की दिशा भी बदल जाती है। Okay, and then Seebeck effect है। Seebeck Effect, Seebeck Effect क्या है, देखो यहां क्या बता रहे हैं मैं, यहां ये देखो ए एंड बी है, यहां गैल्वेनोमीटर कनेक्ट किया है हमने, ये कोल्ड जंक्शन और ये क्या है, हॉट जंक्शन। इस तरह से हमने एक सेल कनेक्ट किया है। तो देखो ये गैल्वेनोमीटर है और ये हॉट जंक्शन है और ये कोल्ड जंक्शन है। तो इस तरह से इलेक्ट्रिक करंट पास हो जाता है। देखो if the current flows through the thermocouple, thermocouple क्या है, when its junction are kept at different temperature, different temperature पे the wires used to make the thermocouple, दो वायर हमने लिए हैं, and the galvanometer have some resistance, ये जो गैल्वेनोमीटर होता है ना इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होता है। सो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, इसकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी कितनी होती है, that I square R is being converted into the heat energy, heat every second, okay, every second, her bar, okay, I square R is being converted into heat every second, यानी कि कंटिन्यू हर एक मोमेंट में हीट का कन्वर्जन, यानी कि electrical energy, heat energy is converted into electrical energy and electrical energy into heat. देखो यहां और एक बार बता रहा हूं, the thermocouple and the galvanometer have some resistance R, इसका कुछ रेजिस्टेंस होता है। So electrical energy I square R is being converted into heat into every second. Okay, ये आपको मैं वर्किंग बता रहा हूं। Thermocouple constantly absorbs some heat थर्मोकपल क्या कहता है? Thermocouple constantly absorbs some heat that is the Q from the hot junction. वो हॉट जंक्शन से कुछ एनर्जी वो क्या करता है? एब्सॉर्ब करता है, क्योंकि हम उसे क्या कहते हैं? हॉट जंक्शन पे उसे हम हीट देते हैं। Okay, and rejects a part of it Q dash to the cold junction. और कोल्ड जंक्शन में वो क्या होती है? रिजेक्ट की जाती है। ये कोल्ड जंक्शन में अगर आपके समझ में नहीं आ रहा है, देखो कलर बदल देता हूं मैं इसका। अगर कोई बच्चा रेगुलर है तो हम उसकी, उनकी कमेंट सुन सकते हैं। अगर कोई आ रहा है बच्चा करमनुख कर रहा है और कुछ भी कमेंट कर रहा है तो उसका क्यों मैं सुनूं? अगर मेरे जो रेगुलर बच्चे हैं जो डेली वीडियो देखते हैं, डेली मेरे साथ पढ़ते हैं, तो उनका सुनना पड़ता है, उनकी डिफिकल्टी मुझे क्लियर करनी पड़ती है। ओके, चलो तो ये देखो इस तरह से thermocouple constantly absorbs some heat that is the Q from the hot junction and rejects a part of it, part of it that is the Q dash to the cold junction. Cold junction में वो दिया जाता है। The net around the heat absorbed, उसका जो absorption होता है Q minus Q dash is converted into the electrical energy. Q minus Q dash यहाँ की यानी कि कोल्ड जंक्शन पे जो कुछ भी हीट ली जाती है और हॉट जंक सॉरी हॉट जंक्शन पे हीट एब्सॉर्ब की जाती है और कोल्ड जंक्शन पे वो क्या किया जाता है, रिलीज किया जाता है। यानी कि इन दोनों के बीच जो कुछ भी डिफरेंस रहेगा, जितना टेम्परेचर डिफरेंस रहेगा उतना इलेक्ट्रिक करंट जनरेट ज्यादा होता है। जितना डिफरेंस ज्यादा, जितना टेम्परेचर का डिफरेंस ज्यादा, उतना हीट एनर्जी रिलीज जनरेट होना भी ज्यादा होता है। ओके, चलो आगे का पॉइंट बता देता हूं मैं आपको। This the source of EMF is the circuit. और इस तरह से ये कोल्ड, ये हॉट जंक्शन और ये कोल्ड जंक्शन, ये जितना हॉट ज्यादा और ये जितना कोल्ड कम, यानी कि ज्यादा कोल्ड ज्यादा हॉट, ऐसा यानी कि माइनस फोर और इधर फिफ्टी, सिक्सटी, हंड्रेड, टू हंड्रेड ऐसा कुछ तो डिग्री सेंटीग्रेड, और इधर का माइनस में बहुत सारा कोल्ड में। अगर ये तो दो, दो डिफरेंट टेम्परेचर पे अगर हम मेंटेन करते हैं तो यहाँ से आपको इलेक्ट्रिक करंट देखने को मिलता है। ओके, और इसे ही कहते हैं हम, this is called as, this is called as Seebeck effect. Okay, अगर हम, अ, जंक्शन बदल देते हैं तो फ्लो होने वाले इलेक्ट्रिक करंट की दिशा भी बदल जाती है। ये देखो यहां मैं आपको बता रहा हूं क्या है, यहां देखो इस तरह से है।
ओके, तो देखो इस तरह से एक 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 पॉइंट मैं आपको यहां consider that a cell is put in the circuit. ये देखो एक सेल हमने यहां कनेक्ट किया, so that it passes the current in a direction from copper to iron. कहां? कॉपर टू, ये देखो ये copper, flow of electric current इस तरह से होता है, कॉपर टू आयरन, ये आयरन है, ये कॉपर है। Current in the direction from copper to iron through the cold junction as shown in the figure, ये फिगर में है। ओके, और इसके बाद next, this current flows in opposite direction to the direction of flow of current. This current flows in opposite direction, इसकी दिशा अलग होती है। Okay, direction of the flow of current in the F copper to iron. It is found that the heat is now evolved at the hot junction. Hot junction पे हीट इवॉल्व होती है and cold junction, that is the hot junction becomes hotter. Hot junction ज्यादा से ज्यादा हॉट बनते जाता है और cold junction becomes the colder than before. शुरू में जितना हॉट था उससे ही ज्यादा ये हॉट बन जाता है। जब अगर हम इसमें से इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो अगर खाली इतना हम दो डिफरेंट जंक्शन पे अगर हम उसे मेंटेन कर रहे हैं, एक हॉट पे एक कोल्ड पे, गैल्वेनोमीटर कनेक्ट किया तो वहां आपको डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। और उसकी भी डायरेक्शन जैसे जंक्शन देते हैं उसका जो रूल है वही रूल मैंने आपको बताया था, कौन सा? C U H F E, C U H F E, copper to iron through hot junction, इसी तरह से वही है। Okay, and then colder than, it means Seebeck effect is reversible in nature. Seebeck effect क्या होता है? रिवर्सिबल भी होता है। जब अगर हम यहां कोई सेल को कनेक्ट करते हैं तो hot becomes hotter and cold becomes colder. लेकिन आगे क्या है देखो, then the magnitude and direction of thermo EMF produced in a thermocouple depends upon nature of metals. जो मेटल आप इस्तेमाल कर रहे हैं, nature of metals and the temperature difference between the two junctions. Metal कौन सा है उसके आगे मैं सीरीज आपको बताने वाला हूं। Two junctions, keeping this fact in view, in view the Seebeck studied the behaviour of many pair of metals. Many pair, यहां कौन सा पेयर दिया आपको? Cu and Fe का पेयर यहां दिया गया है और दूसरे भी कुछ पेयर्स है, एक सीरीज है, उस सीरीज में से आप कौन से भी दो अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो दोनों में का Seebeck Effect आप इजीली बता सकते हैं। जैसे कि आपने टेंथ क्लास में रिएक्टिविटी सीरीज आपने देखी होगी, देखी है क्या रिएक्टिविटी सीरीज? बताइए, आप सबको याद है क्या? सब बच्चे बताइए, सबको याद है क्या? टेंथ क्लास में आपने रिएक्टिविटी सीरीज लर्न की है, रिएक्टिविटी सीरीज आपने लर्न की है, है ना? वहां आपने देखा होगा। उसी तरह से यहां एक सीरीज है, सीबिक सीरीज वगैरह। कैसा है देखो, थर्मो, थर्मो सीरीज देखो। Then on the basis of experimental results, ये पूरे पूरे एक्सपेरिमेंट करने के बाद, डिफरेंट मेटल्स लेकर उनका एक्सपेरिमेंट करने के बाद, पूरा कैलकुलेशन करने के बाद, ही arranged, he arranged a number of metals, number of metals in the form of series, series form में, series form is called as thermoelectric series और सीबेक सीरीज। कौन सी सीरीज कहते हैं हम उसे? थर्मोइलेक्ट्रिक सीरीज और सीबेक सीरीज कहते हैं, जो मैंने आपको बताया था रिएक्टिविटी सीरीज। उसी तरह से ये थर्मोइलेक्ट्रिक सीरीज है और थर्मो ईएमएफ सीरीज, नहीं तो सीबेक सीरीज भी इसे कहा जाता है, सीबेक सीरीज भी कहा जाता है, Seebeck series. Okay, the effect is reversible. यहां बुक में बहुत शॉर्ट दिया है, बहुत शॉर्ट दिया है बुक में, बहुत ही शॉर्ट दिया है। मैंने बहुत आपको डिटेल में बताया, बहुत डिटेल में, और एक ही वीडियो में आपको कंप्लीट किया है। और ये देखो, ये सीबेक सीरीज है, S B A S F E Z N A G C U M O C R S N P B H G M N C U P T C U N I and B I, ये सीरीज है। और इनमें से कौन सा भी आप ले लेते हैं, समझो ये एंटीमनी है और ये मैंगनीज है, दो वायर आप लेते हैं तो ये फ्लो इस तरह से होता है इनका, सीबेक एंटीमनी टू मैंगनीज, और इधर से इस तरह से जाता है। ये हॉट जंक्शन और ये कोल्ड जंक्शन का है। चलो आगे बता देता हूं मैं आपको main features of Seebeck effect. कौन से कौन से मेन फीचर्स देखो, the magnitude and the direction of thermo EMF and hence the current depends upon the nature of the materials forming the thermocouple and temperature different between the two junctions. Okay, इस तरह से देखा, ये देखो इस तरह से मैंने आपको दिया है। Okay, main features and directions of thermo EMF depends upon the nature of materials forming the thermocouple. कौन से मेटल इस्तेमाल किए जाते हैं और उनका नेचर क्या है। Okay, and temperature difference between the two junction, temperature difference D E double F E R E NCE, temperature difference between the two junctions. Okay, then for CuFe thermocouple, CuFe thermocouple, thermo EMF is about 7 microvolt, 7 microvolt. ये देखो किसका दिया है आपको, एग्जैक्टली एक दिया है कॉपर आयरन, कॉपर आयरन का थर्मोकपल। अगर दोनों वायर एक हॉट पे एक कोल्ड पे अगर आप कनेक्ट करते हैं तो गैल्वेनोमीटर से फ्लो होने वाला करंट कितना होता है, 7 microvolt for every 10 degree centigrade temperature. अगर जंक्शन का टेम्परेचर दोनों का डिफरेंस 10 डिग्री सेंटीग्रेड है तो 7 माइक्रोवोल्ट से ईएमएफ जनरेट होता है, difference between the junction. Okay, उसके बाद SBBI antimony and bismuth thermocouple है तो पर डिग्री सेंटीग्रेड में, पर डिग्री सेंटीग्रेड में वो 100 माइक्रोवोल्ट करंट फ्लो करता है वो। This effect is, is reversible effect. और इस Seebeck Effect कौन सा इफेक्ट कहा जाता है, रिवर्सिबल इफेक्ट कहा जाता है। ओके, और इसके देखो मैं आपको इसके एप्लीकेशन भी बता देता हूं। ओके, इसके एप्लीकेशन भी अभी हम लेते हैं। तो एप्लीकेशन क्या है इसका, to know the direction of current, to know the direction of current कैसे, देखो the direction of electric current will be from a metal occurring earlier, जो सीबेक सीरीज में है ना, अर्लियर सीबेक सीरीज जो अभी अभी मैंने आपको दिया था, जो शुरू में होता है, earlier in this series to the metal occurring later in the series through the cold junction. Cold junction पे, कोल्ड जंक्शन ये देखो इस तरह से, ये शुरू का मेटल, ये देखो अभी बता देता हूं, ये देखो कोल्ड जंक्शन में इस तरह से कंडीशन है, कोल्ड जंक्शन। अब अगर ये जंक्शन है, समझो ये एंटीमनी का वायर है और ये दूसरा मैंगनीज का वायर है, ये देखो ये एसबी वाला है और ये मैंगनीज का एमएन है, ये जंक्शन है और यहां कोल्ड है, तो ट्रांसफर इस तरह से होगा कोल्ड जंक्शन पे। तो इस तरह से कौन सा भी ले सकते हैं आप, ये दोनों ले सकते हैं, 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 कौन सा भी, समझ में आ रहा है ना आपको, ये कौन सा भी, लेकिन कैसा, इस तरह से लेना पड़ता है।
लेकिन, अ, टेम्परेचर कौन सा, कोल्ड जंक्शन पे, कोल्ड जंक्शन पे इस तरह से कौन सा भी ये और ये ले लो, ये और ये कोबाल्ट ले लो, ए यू ए जी और निकल ले लो, तो कोल्ड जंक्शन पे करेंगे तो इलेक्ट्रिक करंट, अ, ए जी से एन आई की तरफ जाएगा, ए जी से एन आई की तरफ जाएगा। कौन से जंक्शन पे, हॉट जंक्शन पे, सॉरी सॉरी कोल्ड जंक्शन पे। अगर आप हॉट जंक्शन लेते हैं तो इस तरह से रहेगा, हॉट नीचे से और कोल्ड ऊपर से, इस तरह से लिखो। ये कैसा है, कोल्ड, और इस तरह से लिखेंगे तो हॉट, बस खत्म हो गया आपका। ओके, देन आगे का पॉइंट है देखो, तो देखो यहां दिया है the direction of thermoelectric current in antimony bismuth. Antimony bismuth में शॉर्ट फॉर्म दिया है, एक ट्रिक दे रहा हूं, antimony to bismuth at cold junction, this is called as ABC, this is called as ABC, antimony to bismuth. अगर कोई एक एग्जाम्पल दे दो, ऐसा अगर आपको पूछा गया NEET जी के क्वेश्चन में, ये नीचे वाला एक एग्जाम्पल बता दो, नीचे, नीचे में से कौन सा एग्जाम्पल है Seebeck Effect का, तो आप ये बता सकते हैं एबीसी। ओके, और आगे का एबीसी, एबीसी बोले तो एंटीमनी टू बिस्मथ, करंट कहां से कहां जा रहा है, एंटीमनी टू बिस्मथ जा रहा है, लेकिन कहां, कोल्ड जंक्शन पे, कोल्ड जंक्शन पे। ओके, बाद में to know the magnitude of thermo EMF, तो थर्मो ईएमएफ कितना, the two metals from thermoelectric series are so selected that there is large difference between the position of two metals metal, then the EMF produced in the thermocouple are also large. Thermo EMF जो सीबेक सीरीज दी है ना आपको, थर्मो ईएमएफ सीरीज, जितने अगर एंड टू एंड के अगर आप लेते एक एंड का और दूसरे एंड का, तो ज्यादा ईएमएफ जनरेट होगा, और नजदीक का लेते हैं तो कम ईएमएफ जनरेट होगा, कम ईएमएफ जनरेट होगा। यानी कि ऐसे इस तरह से देखो, ये देखो इस तरह से अगर आप एसबी लेते हैं बीआई लेते हैं तो ज्यादा से ज्यादा करंट फ्लो होगा, एसबी लेते हैं एमएन लेते हैं तो कम करंट होगा, एसबी एसएन लेते हैं तो कम करंट और भी कम होगा, एसबी जेडएन लेते हैं तो और भी करंट होगा। समझ में आ रहा है आपको? और आगे ये जी और ये निकेल लेते हैं तो करंट ज्यादा होगा, एजी और कॉपर लेते हैं तो करंट और कम होगा, एजी और पीबी लेते हैं तो और भी करंट कम होगा। इसी तरह से ये सीबेक सीरीज है और थर्मो ईएमएफ सीरीज होती है। ओके, यानी कि मैग्नीट्यूड भी आप डिटरमाइन कर सकते हैं सीबेक सीरीज से।
और आगे का पॉइंट सीबेक कोएफिशिएंट और thermoelectric power, the rate of change of thermo EMF with the change in the temperature of the hot junction is called thermoelectric power. ये देखो thermoelectric power, thermoelectric power is also called as Seebeck coefficient. Seebeck coefficient इसे क्या कहा जाता है? सीबेक कोएफिशिएंट भी कहा जाता है। और it is denoted by S is equals to D divided by D T, S is equals to D divided by D T. इस तरह से ये हमारा पॉइंट आता है। ओके, और दूसरा भी एक है, that is the EMF E is equals to alpha T plus half beta into T square. A B Seebeck कोई एक जो ईएमएफ जनरेट होती है ना, उसका मैग्नीट्यूड डिटरमाइन करने के लिए ये हमारा इक्वेशन हमारे बुक में दिया गया है। ओके, तो बच्चों मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से ये थर्मो इलेक्ट्रिक, Thermoelectricity बहुत अच्छी तरह से आपको पढ़ाने की कोशिश की है। आपके समझ में बहुत अच्छी तरह से आप भी समझ लिए होंगे। ओके, हॉट जंक्शन और कोल्ड जंक्शन भी interchange, hot junction cold junction, S B B I, S B B I और एफ ई वगैरह ये आपको दिया गया है, ए बी सी। ओके, तो इस तरह से हमारे बुक में जो कुछ भी मटेरियल दिया है उससे भी ज़्यादा मैंने बहुत अच्छी तरह से आपको समझाया है। अगर कुछ आपको डाउट है, कुछ डिफिकल्टीज है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अभी तक लाइक नहीं किया है तो आप लाइक भी करिए, लाइक भी करना बहुत जरूरी होता है। इतने सारे बच्चे देखे, इतने सारे बच्चों ने देखा होगा और अभी भी देख रहे होंगे, फिर भी लाइक नहीं करते, लाइक नहीं करते, क्योंकि ये प्रोसेस ही उतनी अच्छी नहीं है ना, अच्छी नहीं है, गंदी चीज़ है पढ़ाना बोले तो बहुत गंदी चीज़ है ये। फिर भी मैं ये गंदा काम करता रहूंगा, मरते दम तक करता रहूंगा। ओके, फिर भी करूं। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट नहीं किया अभी तक, बहुत कम कमेंट, बहुत कम लाइक है, बहुत ही कम लाइक है। ओके, तो चलो आज के लिए अभी हम ठहरते हैं क्या, चलो आपसे परवानगी, परवाना लेना चाहता हूं मैं। चलो बच्चे बताइए, चलो कौन कौन है अभी? सिद्धू है, सबका नाम लेना चाहता हूं, जो जो बच्चे अकाउंट डेली आ रहे हैं वो भी मुझे देखना पड़ता है। ओके, सलोनी जायसवाल है, डाउट नहीं। ओके, देवयानी आर्ट, यस देवयानी मेरी बच्ची है, मेरी लड़की है। ओके, राजेंद्र रुईकर, ओके, शेख अरफास अराफत है, सुधराम दुर्बुले, महेश माणी, ओके, उसके बाद है Umachandra Suryavanshi, okay, Mahesh Mane, yes yes yes, doubt नाही, ओके, साक्षी, और ये फास्टर फास्टर बोल रहे हैं, अभी का सो गया जाके। काही नाही, गावाच्या कडेला कुठेतरी गुकाडला बसलेला असतात हातात मोबाईल घेऊन, आणि दिसलं की उगा काहीतरी कॉमेंट करायचं म्हणून करत राहतात. आणि जे रेग्युलर आहे ते रेग्युलर येतात, रेग्युलर प्रेझेंटी देतात, रेग्युलर ऐकतात, रेग्युलर कॉमेंट विचार करतात, रेग्युलर विचारतात, सगळं सोल्युशन करून घेतात. ओके सर, रिपीट सांगा, सांगितलेलं आहे. ओके, उसके बाद कौन है? सलोनी जायसवाल है, विक्रांत है, ओके, अभिषेक बनाळे, राजेंद्र रुईकर, महेश माने, ओके, चुदराम दुर्बुले, Vijay Devkar, Kalpesh, okay, very good very good, Sakshi Supare, okay, Sheetal Shinde, okay, Siddhu है, सिद्धू कौन है? साक्षी सुपारे, देवयानी है, कल्पेश है, सिद्धू पिशे है. S B to M G current flow cold मध्ये होतं तर मग to M G to S B होते. मग परत जे सांगितले ते वाक्य परत पहा आणि त्या पद्धतीने पहा. वरच्या साईडने आरो कोल्ड जंक्शन, ती जे सिरीज आहे ना त्या सिरीजच्या वरच्या साईडला आरो द्या, लेफ्ट टू राईट, आणि वर सी लिहा, दॅट इज दी कोल्ड जंक्शनकडे फ्लो होण्याची दिशा, आणि खालच्या साईडला आरो दिला तर दॅट इज दी हॉट लिहा. ओके, तर मित्रांनो आजच्यासाठी आपण इथे थांबूया, लागलीच भेटूया उद्याला केमिस्ट्रीच्या पिरियडमध्ये. तोपर्यंत जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, thank you.